हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे ANT V versus OEX full stats plus info, यानी कि antwerp vs ostend exiles के बीच जो मैच नंबर वन और टू खेला जाना है। उनतीस अगस्त को ये बारह बजे से दोपहर बारह बजे से मैच स्टार्ट हो जाएगी। न्यू सीरीज स्टार्ट हो रही है E C S T ten Belgium की। वेन्यू जाएगा, वेन्यू जो रहेगा ब्रिज क्रिकेट ग्राउंड मैचलैंड का रहेगा। नेक्स्ट मंडे तक मैं हंड्रेड परसेंट बैक हो जाऊंगा, क्योंकि मैं, मेरी तबीयत कुछ अच्छी नहीं थी, इसलिए मैं टेलीग्राम पे ज़्यादा एक्टिव भी नहीं था। उम्मीद करता हूं कि मैं नेक्स्ट मंडे तक बिल्कुल फिट हो जाऊंगा और आप लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट दे पाऊँगा। अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ना ना भूलें। जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट के सेक्शन में भी आपको हमारा लिंक मिल जाएगा। आपको लिंक से ही आना है। अगर आप विदाउट लिंक के आते हैं तो हो सकता है आप गलत चैनल में चले जाएंगे। हमारे नाम से कुछ फेक चैनल भी चल रहे हैं, इसलिए आपको हमारे लिंक से ही हमारे चैनल से जुड़ना है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है कि लंबी स्क्वाड है और मेरी जो होती है स्टेट जो होती है वो डिटेल्स में होती है, इसलिए वीडियो को आप मिस नहीं कीजिएगा, नहीं तो आप बहुत कुछ मिस कर सकते हैं। जीएल की टीम आप हमारे स्टेट्स के वाइज ही बना सकते हैं। तो एंटवर्प की पहले बात कर लेते हैं हम। इनके तरफ से जो है ओपन आने चाहिए वाहिदुल्लाह जबरखिल, कंफर्म तो कुछ भी नहीं है, कंफर्म आपको जो है टेलीग्राम में प्लेइंग लिस्ट आने के बाद कर दिया जाएगा। तो 2022 टी ट्वेंटी के तीन मैचेस में इन्होंने ओपन किए हैं, तो आप देखेंगे तीनों मैचेस में ओपन किए हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हो सकता है कि ये भी ओपन आ जाए। ओडीडी में भी ओपन आए हैं। टी ट्वेंटी में कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। आप देखेंगे यहाँ पर मैं आपको समझा देना चाहता हूँ। आप देखेंगे तीन टी ट्वेंटी में सोलह जीरो चार किए हैं। ये मैंने यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर लिख रखे हैं जो यहाँ पे ब्रैकेट में है। ये रन है और ये गेंदे हैं। अठारह गेंदों में सोलह रन, जीरो पाँच गेंदों में चार, तेरह गेंदों में। अब बात कर ले 2022 ओडीडी की, तो चार इक्यावन सैंतीस गेंदों में प्लस दो ओवर की गेंदबाजी छब्बीस रन जीरो विकेट। तीसरे मैच में इकहत्तर इकहत्तर गेंदों में तीन, दस गेंदों में दस, उन्नीस गेंदों में। ओवर सॉरी ओवरऑल नहीं, 2022 में जो ओडीडी मैचेस खेले गए हैं, देखिए जहाँ जिसके नीचे जो मैचेस लिखे हुए हैं आप उसके बारे में ही जान पाएंगे। देखिए पाँच सत्रह मैचेस में पाँच सौ तेरह रन बनाए हैं, हाइट हाईएस्ट स्कोर जो है डेढ़ सौ करा है। ये तो पाँच हो गए, इनके अलावा और भी बारह मैचेस खेले हैं जो कि टोटल हो जाते हैं सत्रह मैच, पाँच सौ तेरह रन, हाईएस्ट स्कोर वन फिफ्टी करा है, स्ट्राइक रेट एट्टी फाइव करा है। आठ इनिंग्स में तैंतालीस तैंतालीस पॉइंट पाँच ओवर की गेंदबाजी की है, छः विकेट, इकोनॉमी थ्री पॉइंट फाइव फोर, यानी कि पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं और ओपनिंग बल्लेबाजी करने आते हैं। आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। जेमी फर्मली की बात कर ले, right hand batsman, right arm medium, ये यहाँ पे इनके रोल लिख रखे हैं। थर्टी टू इनकी एज है, ब्रैकेट में जो यहाँ पे लिख रखे हैं ये एज है। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी के एक ही मैच खेले हैं, थर्टी टू किए हैं, ओपन आए थे, सत्ताईस गेंदों में। तो टी ट्वेंटी में ठीक ठाक सही प्रदर्शन किए हैं। ओडीडी की बात कर ले तो नौ मैचेस में 214 रन, हाईएस्ट स्कोर 81 का रहा है, स्ट्राइक रेट 55 का रहा है। ये सारे ओडीडी मैचेस में एक दो को छोड़ दे अगर, मैंने सारे तो रिकॉर्ड चेक नहीं किए हैं, बट ये भी ओपन ही कर रहे थे, तो हो सकता है कि ये दोनों ओपन आ जाए। जो इनकी इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, हो सकता है कि ये भी ओपन आ जाए। बहुत ही हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, सिलेक्शन नाम मात्र का है ये। अब बिल्कुल आपके टीम में ये रहने चाहिए, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। आपके टीम में ये सैलरी but right hand batsman, right arm leg spin, forty इनकी एज है, बॉलिंग नहीं करेंगे, बट ये इनका जो भी रहेगा टू डाउन या थ्री डाउन, टू या थ्री डाउन में आएंगे ये बल्लेबाजी करने, हो सकता है कि वन डाउन भी आ जाए, तो ये आपके लिए बहुत अच्छे साबित हो सकते हैं। आप इनको सीबीसी भी डायरेक्टली कर सकते हैं अपने टीम में, बहुत ही हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं। आप देखेंगे कि सॉरी मैं यहाँ पर करेक्ट कर लेना चाहता हूँ। आप देखेंगे ये ई सी एल 2022 जो कि फरवरी महीने में मैचेस खेले जा रहे थे, जो ई सी एल का टूर्नामेंट होता है, बड़े टूर्नामेंट होते हैं वो, आ, वो जो है आप देखेंगे उसमें कि इन्होंने बहुत अच्छी बल्लेबाजी की थी। टू थ्री डाउन आके बहत्तर चौंतीस गेंदों में not out, three one down आके चौदह सात गेंदों में not out, छिहत्तर पच्चीस गेंदों में, तीस सत्रह गेंदों में। तो आप समझ सकते हैं कि बहुत अच्छे प्लेयर है। मैंने यहाँ पे लास्ट फाइव मैचेस दिखाने की कोशिश की है कि इससे आपको पता चल जाए कि इनके बैटिंग ऑर्डर क्या रहना चाहिए। तो ये आपको टू वन डाउन से टू डाउन बल्लेबाजी करके दे सकते हैं, बहुत अच्छी पिक रहेगी। ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो पैंतीस मैचेस खेले हैं, नौ सौ नब्बे रन बनाए हैं, हाईएस्ट स्कोर एट्टी नाइन का रहा है, स्ट्राइक रेट देख लीजिए टू ट्वेंटी का रहा है, बहुत अच्छी स्ट्राइक रेट से खेलते हैं। 2019 से 2022 टी ट्वेंटी I जो खेले अठारह मैचेस में 440 रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर 125 का रहा है, स्ट्राइक रेट 155 का रहा है। 2022 टी ट्वेंटी की बात कर ले तो छः मैचेस में इन्होंने दो सौ उन्यासी रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर 125 का रहा है, स्ट्राइक रेट दो सौ पाँच का रहा है। तो आप देखेंगे कि टी ट्वेंटी I या टी ट्वेंटी डोमेस्टिक, जहाँ पे टी ट्वेंटी I है वहाँ पे इंटरनेशनल है, जहाँ पर टी ट्वेंटी लिखा हुआ है यानी कि ये डोमेस्टिक मैचेस है, तो दोनों में वन ट्वेंटी फाइव इनका हाईएस्ट स्कोर रहा है। तो बिल्कुल आप इनको सी बी सी ट्राई करेंगे, पहले बल्लेबाजी आती है तो बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छे प्लेयर है। बॉलिंग तो नहीं करेंगे बट आपको बल्लेबाजी से हार्ड हिटिंग करते दिख सकते हैं। नदीम खान जो कि आपको मिल जाएंगे बैटिंग सेक्शन में शायद मिल जाएंगे, आप देख लीजिएगा कहाँ पे है। ये भी बहुत अच्छी पिक हो सकती है, अगर किसी के एब्सेंट में अगर इनको खिलाया जाए तो बहुत अच्छा कर सकते हैं। छब्बीस बारह गेंदों में, पैंतालीस चौवालीस गेंदों में और सारे मैचेस में टी ट्वेंटी में वन डाउन बल्लेबाजी करने आए हैं चौवालीस पैंतालीस गेंदों में। ओडीडी की बात कर ले तो ओडीडी में आप देखेंगे वन जीरो टू यानी कि शतक करके आ रहे हैं एट्टी नाइन और तीन बारह गेंदों में। इनके अलावा और भी छः मैचेस खेले, यानी कि टोटल ओडीडी में 2022 में 323 रन बनाए, हाई स्कोर 102 का रहा है यानी कि शतक किया है, स्ट्राइक 77 का रहा है। दो इनिंग्स में 10.2 ओवर की गेंदबाजी की है, दो विकेट लिए हैं, यानी कि पार्ट टाइम बॉलिंग कर रहे हैं। तो अगर ये खेलते हैं तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं, अच्छे प्लेयर रहेंगे, ये इनका भी सिलेक्शन कम है। इलियास जहीर की बात कर ले, right hand batsman, right arm leg spin bowling करके देंगे, 38 इनकी एज है। 2022 ओडीडी में आप देखेंगे, टी ट्वेंटी का भी नीचे रिकॉर्ड आपको दिखाऊंगा। 2022 ओडीडी में आप देखेंगे 3 डाउन बल्लेबाजी करने आ रहे थे, इकतीस इकहत्तर गेंदों में, तिरपन अठहत्तर गेंदों में और एक आठ गेंदों में। तो कुछ इस तरीके से बल्लेबाजी से तो एवरेज से ही कहेंगे, बट इनकी एक जो अच्छी चीज़ लगी कि ये अपने 10-10 ओवर, 8 9 10 ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे। तो हो सकता है टी टेन में आपको 2 ओवर की गेंदबाजी अपने कोटे के पूरे दे और आपको 4 से 6 डाउन तक बल्लेबाजी दे दे, 3 से 6 डाउन तक आपको बल्लेबाजी दे दे। 2022 टी ट्वेंटी की बात कर ले तो यहाँ पर भी इन्होंने 3 से 4 डाउन बल्लेबाजी किए हैं, एक मैच में ओपन भी आए थे, बट टी ट्वेंटी में आप देखेंगे कि इन्होंने बॉलिंग बहुत ही कम किए हैं, चार ही मैच खेले हैं और, और यहाँ पे ओडीडी में 6 ही मैच खेले हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे और भी मैचेस के लिखे नहीं हैं, इन्होंने 6 ही मैच ओडीडी के खेले हैं, जो कि आपको पूरे बायोडाटा के साथ दिखा दिया। तो इलियास जहीर खेले तो आप एक आधी टीम में इनको सीवीसी ट्राई कर लेंगे। स्पिनर बॉलर है तो हो सकता है स्पिनर जब भी विकेट लेते हैं तो डायरेक्टली 3-4 विकेट लेके चले जाते हैं, नहीं तो आप आपको एक आधी विकेट निकाल के दे सकते हैं, कुछ रन बना सकते हैं, रन बनाने की क्षमता है तो आप इनको भी सीवीसी ट्राई करेंगे, टीम में तो आप रखेंगे ही। बुरहान नियाज की बात कर ले जो कि एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, ई सी एल 2022 में आप देखेंगे 18 साल ही एज है, एज पे मत जाइएगा। बैटिंग से तो उतना कुछ खास नहीं किए थे बट एक्सपीरियंस है इनके पास। 1 से 2 ओवर की गेंदबाजी आपको दे सकते हैं, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करेंगे। ई सी एस 2021 में आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है बल्लेबाजी भी ठीक ठाक से की है। ई सी एल बड़ा टूर्नामेंट होता है, वहाँ पर मौके कम मिलते हैं, बट ई सी एस जो होती है वो डोमेस्टिक सीरीज होती है, तो यहाँ पे मौके ठीक ठाक से ही मिलते हैं। तो ये आपको ऑलराउंडर का काम करके देंगे, आप बिल्कुल इनको भी ट्राई कर सकते हैं। ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो 17 मैचेस में एक सौ तिरपन रन, हाईएस्ट स्कोर 28 का रहा है, स्ट्राइक रेट 140 का रहा है। 15 इनिंग्स में 24 ओवर डाल के 14 विकेट लिए हैं। इकोनॉमी थोड़ी महंगी रही है, तेरह पॉइंट तेरह, थ्री सेवन का रहा है। 2021 और 22 में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच किए, खेले हैं, यानी कि इंटरनेशनल प्लेयर है, तो 8 मैचेस में 28 रन बनाए हैं, हाईएस्ट स्कोर 20 not out रहा है। 6 इनिंग्स में इनको बॉलिंग करने का मौका मिला है, यानी कि 8 मैचेस में 6 मैचेस में इनको बॉलिंग करने का मौका मिला है। 14.4 ओवर डाल के एक में रन डाले हैं, 8 विकेट लिए, इकोनॉमी बहुत अच्छी रही। तो आप इनको बिल्कुल ट्राई करेंगे, बहुत अच्छी पिक रहेगी। बुरहान नियाज, आप इनको ट्राई करने चाहिए, ये अच्छे प्लेयर है, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, सिलेक्शन कम ही है। 2022 ओडीडी की बात कर ले तो एक ही मैच खेले थे जिसमें 70 करके आ रहे हैं और 10 ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, तो इससे पता चल रहा है कि ये अच्छे करके दे सकते हैं। टी ट्वेंटी नहीं खेले हैं, सिर्फ ओडीडी खेले हैं। जुल्करनैन तसव्वर की बात कर ले, right hand batsman wicket keeping करके दे सकते हैं आपको। अगर खेले तो आप देखेंगे टी ट्वेंटी में एवरेज सही रिकॉर्ड है, ओडीडी में ठीक ठाक से ही रिकॉर्ड है, बट टी ट्वेंटी में कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। तो ये देखना रहेगा कि ये कैसा प्रदर्शन करते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में शायद उपलब्ध है, आप चाहे तो इनको ओडीडी के स्टेट्स वाइज आप इनको ट्राई कर सकते हैं। ग्यारह मैचेस ओडीडी के खेले हैं, दो सौ सतहत्तर रन, हाईएस्ट स्कोर सिक्सटी एट का रहा है, स्ट्राइक रेट सेवेंटी सेवन का रहा है। मीरवाइस शहजाद की बात कर ले, ये भी विकेट कीपिंग करके दे सकते हैं। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में देखेंगे एक मैच खेले हैं, चार किए हैं छः गेंदों में। ओडीडी में देखेंगे यहाँ भी एवरेज सही रिकॉर्ड है, तो मैं इनको आपको इग्नोर कर, करना चाहूँगा, आप इनको इग्नोर करके जा, जा सकते हैं। तेरह मैचेस ओडीडी के खेले हैं, छियानवे रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर ट्वेंटी सेवन का रहा है, स्ट्राइक रेट फिफ्टी वन का रहा है। दो हज़ार इक्कीस टी ट्वेंटी में फिर भी ठीक ठाक सही प्रदर्शन किए थे, बट दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में उतने कुछ खास प्रदर्शन नहीं किए थे। यहाँ पे हाई स्कोर एट्टी टू का रहा है, स्ट्राइक रेट भी ठीक ठाक सा रहा है। तो दो हज़ार इक्कीस में ठीक प्रदर्शन किए थे। आप दो हज़ार इक्कीस के स्टेट वाइज आप लेना चाहें टीम में तो ले सकते हैं। सैफुल्ला जकील जो कि इनके मेन बॉलर रहेंगे, इनके बिना आपको टीम, आप इनके बिना नहीं जाना चाहेंगे, आप इनको टीम में रखेंगे ज़रूर। दो ओवर की गेंदबाजी आपको कंफर्म देंगे। लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं, लेफ्ट आर्म लेफ्ट आर्मर जो है आपको अच्छे करते दिख सकते हैं टी मतलब कि टीम में और अपने टीम के तरफ से भी। इसी 2021 में आप देखेंगे दो दो ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे और कुछ बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। अगर थोड़ा इनको प्रमोट कर दिया जाए तो ये इनको बल्लेबाजी करने की भी इनकी क्षमता है। तो ये दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं, विकेट टेकर बॉलर है, आप इनको टीम में ज़रूर रखेंगे। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी की बात कर ले तो इक्कीस तीन इक्कीस रन भी बनाए हैं, चार चार ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे सारे मैचेस में, तो बिल्कुल अच्छी पिक रहेगी। ओपनिंग गेंदबाजी करने भी आ जाते हैं। जहां पर आपको स्टार लगा हुआ दिख रहा है, यानी कि उस मैच में नॉट आउट रहे हैं। ओडीटी की बात कर ले तो यहाँ भी ठीक ठाक सही बॉलिंग किए, एक मैच में बॉलिंग नहीं किए थे। ग्यारह मैचेस में एक सौ तेईस रन बनाए, हाई स्कोर फोर्टी सिक्स का रहा है। दस इनिंग्स में यानी कि एक मैच में इनको बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला था। नब्बे पॉइंट एक ओवर की गेंदबाजी किए थे, इक्कीस विकेट लिए थे, इकोनॉमी फोर पॉइंट वन वन की रही थी। तो यानी कि दो हज़ार बाईस ओडीटी में आप देखेंगे तो ग्यारह मैच में इक्कीस विकेट लिए हैं, ये कम नहीं होता, आप बिल्कुल इनको टीम में रखेंगे। आमाद रहमान की बात कर ले, right hand batsman, right arm fast, twenty one इनकी एज है। दो हज़ार बाईस ओडीटी में आप देखेंगे तो कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। ओडीटी के हिसाब से चार ओवर तीन ओवर की गेंदबाजी कुछ खास गेंदबाजी नहीं होती है। जहां दस ओवर की गेंदबाजी होनी चाहिए, यहाँ पे ये चार ओवर तीन ओवर गेंदबाजी कर रहे हैं, तो इसलिए इनको इग्नोर करना है, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। तैयब अली की बात कर ले जो कि बॉलिंग सेक्शन में गिवन है, आप देखेंगे टी ट्वेंटी में बॉलिंग नहीं किए हैं, बट ओडीटी में इन्होंने अच्छी खासी बॉलिंग की है, विकेट भी चटकाए हैं। दस ओडीटी मैचेस में सेवेंटी नाइन रन बनाए हैं, हाई स्कोर फोर्टी एट का रहा है। दस इनिंग्स में सत्तर ओवर डाल के चौदह विकेट लिए, इकोनॉमी फोर पॉइंट फाइव सिक्स का रहा है। तो आप ओडीटी के स्टेट्स वाइज आप लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं, बट टी ट्वेंटी के वाइज बॉलिंग सेक्शन में उपलब्ध है तो मुझे कुछ खास नहीं लगे। अब देखना रहेगा कि यहाँ पर टी टेन में बॉलिंग करते हैं या नहीं है करते हैं।
बिलाल मामून जाई की बात कर ले तो right hand batsman leg spin bowling करते हैं, बट अभी तक बॉलिंग करते हुए नहीं दिखे हैं, एक आधी मैच में बॉलिंग किए हैं। ओडीडी में आप देखेंगे तो कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, नौ मैचेस में सड़सठ रन बनाए हैं, हाईएस्ट स्कोर ट्वेंटी फाइव का रहा है। एक इनिंग्स में दो ओवर की गेंदबाजी मात्र किए हैं, जीरो विकेट लिए, इकोनॉमी बहुत ही ख़राब रही है, बारह की इकोनॉमी रही है। 2021 ओडीडी की बात कर ले, इकोनॉमी का मतलब आप समझ लेंगे कि एक ओवर में इन्होंने 12 रन देकर आए हैं। इस तरह से इकोनॉमी होती है जो कि आपको जितने रन दिखे इकोनॉमी देखे यानी कि वो प्रति ओवर रहती है। 2021 ओडीडी की बात कर ले तो आठ मैचेस में तेरह विकेट लिए हैं। तो ओडीडी में तो 2021 में बॉलिंग किए हैं, बट 2022 में बॉलिंग नहीं किए हैं। तो इस स्टेट्स के भाई मुझे कुछ खास नहीं लगे। टी ट्वेंटी दो हज़ार बीस में टी ट्वेंटी खेले हैं, देखिए 2021 और 22 में टी ट्वेंटी नहीं खेले हैं, बट 2020 में टी ट्वेंटी खेले हैं, जहाँ पर नौ मैचेस में नौ विकेट लिए हैं, इकोनॉमी एट पॉइंट थ्री नाइन का रहा है। तो 2020 टी ट्वेंटी का स्टेट्स इनके ठीक है। मुकासा बेंजामिन की बात कर ले तो right hand batsman right arm medium 44 इनकी एज है। 2022 टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो यहाँ पे बॉलिंग से ठीक ठाक से ही प्रदर्शन किए हैं, बल्लेबाजी से तो कुछ खास नहीं है, बट बॉलिंग से ठीक ठाक प्रदर्शन किए हैं, एवरेज प्लेयर है, आप चाहे तो इनको ट्राई कर सकते हैं। ओडीडी में आप देखेंगे कि इनके ओवर कटे हैं, 2021 ओडीडी में ठीक ठाक बॉलिंग किए हैं, ठीक ठाक किया, बहुत अच्छे बॉलिंग किए हैं। तीन मैचेस में आठ विकेट लिए हैं जो कि कम नहीं होता, सेवेंटी नाइन रन बनाए हैं। तो ये ठीक ठाक से ही प्लेयर हैं, आप चाहे तो इनको ट्राई कर सकते हैं। वादिवेल अरुमगम की बात कर ले तो right hand batsman right arm off spin bowling करके दे सकते हैं, बट बॉलिंग बहुत ही कम किए हैं, यानी कि ना के बराबर किए हैं, तीन ही मैच खेले हैं, विकेट कीपिंग करते दिख सकते हैं आपको। 2022 ओडीडी में देखेंगे तेईस तीन ग्यारह किए हैं, कुछ खास रिकॉर्ड है ही नहीं, आप इनको इग्नोर करके जाएंगे। अदनान रहीमी की बात कर ले तो ये ठीक ठाक से ही ऑप्शन है, आप देखेंगे टी ट्वेंटी में चार चार ओवर की तीन मैचेस में किए हैं, एक मैच में दो ओवर की गेंदबाजी किए हैं, पाँच विकेट चटकाए हैं चार टी ट्वेंटी मैचेस में। ओडीडी में आप देखेंगे इनके ओवर कटे हैं, तो टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड एवरेज है, ओडीडी के ठीक उतने कुछ खास नहीं है। सकलैन राजा जो कि इनका सिलेक्शन बहुत ही कम है, आप चाहे तो बिल्कुल जीएल में ट्राई करेंगे और आप देखेंगे कि ECS के ये प्लेयर हैं और अच्छे प्लेयर हैं, आप बिल्कुल इनको ट्राई कर सकते हैं। मौके थोड़े कम मिले थे, but overall T ten matches की बात कर ले तो छः मैचेस में इन्होंने पाँच इनिंग्स में सात पॉइंट दो ओवर की गेंदबाजी की है, इकोनॉमी हाई रही है बट तीन विकेट निकाले, तो आप चाहे तो इनको ट्राई कर सकते हैं, अच्छे पिक हो सकती है। Overall T twenty international matches की बात कर ले, इंटरनेशनल प्लेयर है इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि अच्छे प्लेयर हो सकते हैं। छः मैचेस में इन्होंने आठ ओवर की गेंदबाजी करके तीन विकेट लिए हैं, तो इनको आप जीएल में बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, अच्छे प्लेयर साबित हो सकते हैं क्योंकि नेशनल प्लेयर है, कुछ तो बात होगी। कराब दीवान अली की बात कर ले तो right hand batsman right arm fast twenty six इनकी एज है। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो बॉलिंग से तो ठीक ठाक से ही प्रदर्शन करके आ रहे हैं, दो दो चार विकेट निकाले हैं टी ट्वेंटी में। ओडीडी की बात कर ले तो यहाँ भी ठीक ठाक से ही प्रदर्शन किए हैं, दस मैचेस में ओडीडी में उन्नीस रन बनाए हैं, दस इनिंग्स में तिरसठ पॉइंट चार ओवर की गेंदबाजी की है, बारह विकेट निकाले, इकोनॉमी भी बहुत अच्छी रही, तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं।
अब्दुल्ला खोगियानी की बात कर ले तो लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग करके देंगे। अठारह साल इनकी एज है। 2022 ओडीडी में आप देखेंगे तो एवरेज सही रिकॉर्ड है, कुछ खास नहीं है। तीन मैचेस में आप देखेंगे गेंदबाजी किए हैं तो यहाँ पे पाँच विकेट निकाले हैं, तो एवरेज सही रिकॉर्ड है, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। नवाज खान खेल की बात कर ले तो right hand batsman, right arm medium, 22 इनकी एज है। 2022 ओडीटी की बात कर ले, टी ट्वेंटी के मैचेस नहीं खेले हैं, तो बॉलिंग ठीक ठाक ठीक किए हैं। छः मैचेस में, सॉरी पाँच मैचेस में पाँच विकेट निकाले हैं। ओवर आप देखेंगे तो इनको कट रहे हैं, तो आप एवरेज ही मान के चलिए, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। सदाउल्ला जबरखिल की बात कर ले तो एक ही मैच ओडीटी के खेले हैं, दो ओवर की गेंदबाजी किए हैं, ग्यारह रन एक विकेट लिए हैं। साहिर अब्दुल की बात कर ले तो right hand batsman, right arm medium, young player है। 2022 ओडीटी में आप देखेंगे चार मैचेस में तीस रन बनाए, हाई स्कोर ट्वेंटी थ्री का रहा है। 2021 में अंडर 18 यानी कि अंडर 18 के टी ट्वेंटी मैचेस खेले थे, जिसमें कि छः मैचेस में 26 रन बनाए, हाई स्कोर नाइन का रहा है। तीन इनिंग्स में चार ओवर की गेंदबाजी की है, विकेट दो लिए, इकोनॉमी सेवन का रहा है। तो ए, कुछ खास नहीं है, आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं। साजाम इकसान की बात कर ले तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, बट बल्लेबाजी नहीं किए, सॉरी गेंदबाजी नहीं किए हैं। 2021 ओडीटी में आप देखेंगे तो यहाँ पे चार मैचेस में तीस रन बनाया, हाई स्कोर फोर्टीन का रहा है। 2020 टी ट्वेंटी में दो मैचेस खेले हैं जिनमें कुछ करने का सॉरी जीरो रन किए हैं, अब विकेट भी जीरो लिए हैं। थोड़ी मेरी आवाज़ फंसी हुई है इसलिए थोड़ी आपको आवाज़ में कोई दिक्कत आ सकती है, बट मैं अभी आपको दूसरे टीम के ओर लेके जा रहा हूँ जो कि इनके अगेंस्ट खेलेगी ऑस्टेंड एक्साइलिस की टीम, जिनके तरफ से जो है मेन प्लेयर रहेंगे राजा वकास अली, जो कि ऑलराउंडर सेक्शन में गिवन है। ये आपके सीबीसी होने चाहिए, बहुत ही अच्छे प्लेयर है, ये आपके लिए जो है डेथ में बॉलिंग करके दे सकते हैं और आपको ओपनिंग गेंद बल्लेबाजी भी दे सकते हैं। आप इनके ई के रिकॉर्ड दे सकते हैं जो कि 2022 में फरवरी मैच महीने में खेले गए थे। सारे मैचेस मैंने यहाँ पे दिखा दिए हैं और 28 13 28 चौवन 9 0 30 13 कुछ इस तरीके से रन बनाए हैं और दो दो ओवर की गेंदबाजी भी किए हैं, जिसमें कि मैं आपको यहाँ पे जो ओवर डाले हैं छठा नौवां छठा नौवां आठवां दसवां नौवां नौवां आठवां तीसरा पाँचवा, यानी कि एक आधी ओवर इनके डेथ में आ रहे हैं, एक आधी ओवर आपके मिडिल में आ रहा है। किसी किसी मैच में इनके ओवर कट रहे हैं, बट ये आपके लिए अच्छी पिक रहेगी। आप बिल्कुल इनको सीबीसी ट्राई करेंगे, एसएल हो या जीएल हो। ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो 28 मैच में दो सौ बावन रन बनाए हैं, high score fifty two, fifty four not out रहा है। स्ट्राइक रेट भी बहुत अच्छी रही है, 126 की रही है। 28 मैच में 27 इनिंग्स में बॉलिंग की है। आप समझ सकते हैं कि बॉलिंग अच्छी खासी कर रहे हैं। उनचालीस भले ही इनके ओवर कट रहे हैं बट मैचेस में बॉलिंग कर रहे हैं, चाहे एक ओवर की ही बॉलिंग हो। उनचालीस पॉइंट चार ओवर की गेंदबाजी की है, तेईस विकेट लिया है, इकोनॉमी ग्यारह पॉइंट वन नाइन का रहा है। इकोनॉमी थोड़ी हाई रही है बट अच्छे प्लेयर है। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी की बात कर ले तो दो मैचेस में सत्ताईस रन बना है, हाई स्कोर चौदह का रहा है, एक इनिंग्स में एक ओवर के गेंदबाजी किए हैं और यहाँ पे शायद कुछ गलती है, नौ विकेट नहीं हो सकता है, यहाँ पे एक आधी विकेट होंगे और नौ इकोनॉमी रहे। ये आप दे, मैं आपको यहाँ पे जी, यहाँ पे वकास राजा एक ओवर की गेंदबाजी की है, विकेट जीरो लिए हैं, इकोनॉमी नाइन करा है। 2022 टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस की बात कर ले तो दो मैचेस में 60 रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर 60 का रहा, not out का रहा है, स्ट्राइक रेट 162 का रहा है, दो इनिंग्स में 6.3 ओवर की गेंदबाजी की है, चार विकेट लिए हैं, इकोनॉमी 6.31 का रहा है। बात कर ले फैसल महमूद की, right hand batsman, right arm fast, लोग इसे ले भी रहे हैं और सीबीसी भी ट्राई कर रहे हैं। अब देखेंगे ईसीएल 2022 में ये दो दो ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, दूसरा चौथा यानी कि ओपनिंग में गेंदबाजी कर रहे हैं, ओपनिंग गेंदबाजी कर रहे हैं, पहला एक ओवर दूसरा में डाल रहे हैं या दूसरा ओवर चौथा ओवर डाल रहे हैं। ओवरऑल टी टेन मैच की बात कर ले तो उनतीस मैचेस में आप देखेंगे तीन सौ सत्तासी रन बनाए हैं, हाई स्कोर 57 का रहा है, स्ट्राइक रेट भी बहुत अच्छी रही है, 172 का रहा है। पंद्रह इनिंग्स में देखिए उनतीस मैच के पंद्रह इनिंग्स में ही बॉलिंग किए हैं, यानी कि देखेंगे कि ये बड़े मैच में तो बॉलिंग कर रहे हैं ईसीएल में। अब देखेंगे ईसीएल में नौ, यहाँ पे नौ, नौ मैच हुए हैं तो नौ मैच में ही इन्होंने बॉलिंग की है। इसके अलावा जो होता है तेरह, लगभग तेरह मैचेस में छः ही ई सी एस मैचेस में इन्होंने बॉलिंग की है। तो ई सी एस में बॉलिंग कम कर रहे हैं, इसलिए मैं इनको सी बी सी जो है स्मॉल लीग में तो नहीं, जी एल में बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। स्मॉल लीग के लिए आपके पास राजा वकास अली बेस्ट ऑप्शन है, इनको लोग सी बी सी कम कर रहे हैं। और फैसल मोहम्मद जो है बड़े मैच में तो बॉलिंग कर रहे हैं, बट ई सी एस में बॉलिंग बहुत ही कम करते हैं। आप देखेंगे कि मात्र पंद्रह इनिंग्स में यानी कि उनतीस मैच के चौदह मैच में ही इन्होंने बॉलिंग किए हैं, पच्चीस ओवर डाले हैं, चौदह विकेट लिए हैं। तो छोटे मैच में इन्होंने बॉलिंग कम की है, बड़े मैच में बॉलिंग की है। ई सी एस में बॉलिंग कम करते हैं, इकोनॉमी टेन पॉइंट टू एट की रहे। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात कर ले तो तीन मैचेस में उन्नीस रन बनाया, हाई स्कोर अठारह का रहा है। दो इनिंग्स में एक पॉइंट एक ओवर की गेंदबाजी की है, जो कि विकेट लेस गए हैं, उनमें छः की इकोनॉमी रही है। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी डोमेस्टिक की बात कर ले तो चार मैचेस में चौबीस रन बनाए हैं, सोलह की इनकी जो है हाईएस्ट स्कोर रही है, स्ट्राइक रेट बहुत अच्छी रही है, वन फोर्टी वन की रही है। चार इनिंग्स में बारह ओवर की गेंदबाजी, एक विकेट लिए है। तो इन सब में इनको विकेट कम मिली है। दो हज़ार बाईस ओ डी की बात कर लें तो तेरह मैचेस में हाईएस्ट स्कोर तिरसठ का रहा है और चौदह विकेट निकाले हैं। तो अच्छी पिक रहेगी, आप बिल्कुल सी बी सी ट्राई कर सकते हैं जी एल एस एल दोनों में। बट मैं एस एल में कहूँगा कि आप राजा वाकिस वकास अली को आप सी बी सी ट्राई करिए और इनको वी सी ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद सुलेमान जो कि इनके जो मेन टॉप थ्री इनके रहेंगे, मोहम्मद सुलेमान, राजा वकास और फैसल मोहम्मद, ये इनके की प्लेयर है। आप इनके बिना आपको जाना नहीं चाहिए। ई सी एल 2022 में देखेंगे कि ये बल्लेबाजी ही करते हैं और सुलेमान बहुत अच्छे प्लेयर है, हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं। ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो बारह मैचेस में दो सौ पचपन रन, हाई स्कोर सिक्सटी सिक्स करा है और स्ट्राइक रेट दो सौ करा है। ये दोनों तो ओपन राजा वकास और फैसल मोहम्मद ओपन कर सकते हैं, ये वन डाउन आ सकते हैं या फिर ओपन ये भी आ सकते हैं। तो ये ओप वन से थ्री, थ्री डाउन, टू डाउन तक ये दो तीनों बैट्समैन चेंज हो सकते हैं। तो राजा वकास अली वैसे ओपन आएंगे। 2022 टी ट्वेंटी की बात कर ले तो पाँच मैचेस में 223 रन बना, हाई स्कोर 72 का रहा है। ओडीडी की बात कर ले तो सात मैचेस में 248 रन, हाई स्कोर 81 का रहा है, स्ट्राइक रेट 96 का रहा है। तीन देखिए ओडीडी में इन्होंने तीन मैचेस में बॉलिंग किए हैं, पंद्रह ओवर की गेंदबाजी करके चार विकेट लिया है, यानी कि पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं। यहाँ से आप ट्राई करना चाहें तो शाहजाद असलम जो कि पहली बार ई सी एस खेलेंगे, 2022 ओडीडी के रिकॉर्ड ठीक ठाक से ही हैं और 2021 में जो ऑल मैचेस खेले गए हैं, ओडीडी हो या टी ट्वेंटी या पंद्रह ओवर के मैचेस हो, इनमें सात मैचेस में 136 रन, हाई स्कोर 48 का रहा है, स्ट्राइक रेट 53 का रहा है। एक इनिंग्स में तीन ओवर की गेंदबाजी की है, यानी कि पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, दो विकेट निकाले, इकोनॉमी 3.3 का रहा है। तो आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। आदिल दीवान अली जो कि आपको पार्ट टाइम बॉलिंग दे सकते हैं, ई सी एल 2022 में देखेंगे कि आठ पंद्रह बल्लेबाजी से तो कुछ खास नहीं किए थे, बट ये एक आधी ओवर गेंदबाजी कर रहे थे जिसमें कि ये विकेट ले रहे थे। यहाँ पे आपको ई सी एल के जितने मैचेस मिलेंगे वो आपको यहाँ पे बॉलिंग दिखा दिया जाएगा कि ये कौन-कौन से ओवर डाले हैं, तो आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं एज ए गेम चेंजर। 2022 टी ट्वेंटी की बात कर ले तो पाँच मैचेस में मात्र दो ओवर ही डाले हैं, एक विकेट लिया, इकोनॉमी नाइन कर रहा है, तो आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। ओडीडी की बात कर ले तो दस ओवर की गेंदबाजी की है, ग्यारह मैचेस में तीन ही मैच में बॉलिंग की, एक विकेट यहाँ भी निकाले, तो एवरेज ही रिकॉर्ड है, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। पार्ट टाइम बॉलिंग करके देंगे, गेम चेंजर साबित हो सकता है, या आपको बैटिंग सेक्शन में शायद मिल जाएंगे। जो इनके तरफ से जो एक गेम चेंजर पिक हो सकती है, अगर ये खेलते हैं तो बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए, बहुत अच्छे प्लेयर है, पहली बार ई सी एस खेलेंगे, बट इनके स्टेट जो है मुझे अच्छे लगे। आप देखेंगे फवाद सिनवारी जो कि विकेट कीपिंग करके दे सकते हैं, कभी-कभी पार्ट टाइम बॉलिंग किए हैं एक आधी मैच में, ये मैं नहीं कर रहा हूँ, ये इनके स्टेट्स कर रहे हैं। मैं स्टेट्स के वाइज जो भी है मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आप देखेंगे कि ओपन आए हैं तीन मैचेस में, इक्कीस सतहत्तर तैंतीस, उसके बाद थ्री डाउन आए दस, फोर डाउन आए थर्टी नाइन, उसके बाद चौदह, उसके बाद छब्बीस। तो कुछ इस तरीके से अच्छे स्टेट्स हैं इनके, आप चाहे तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। अगर ये टॉप फोर में आपको दिखते हैं प्लेइंग लिस्ट में तो बिल्कुल आप ट्राई करेंगे। और बैटिंग विकेट कीपिंग सेक्शन में ये बहुत अच्छी पिक रहेगी। 2022 ओडीडी की बात कर ले तो नौ मैचेस में तीन सौ तिरपन रन, हाई स्कोर 96 करा, स्ट्राइक रेट 120 करा, चार इनिंग्स में तेईस ओवर डाल के छः विकेट निकाले। तो ओडीडी में भी ठीक ठाक से ही बॉलिंग भी किए हैं, ऑफ स्पिन बॉलिंग करते हैं तो मौका थोड़ा यहाँ पर कम मिलेगा। और एक जो गेम चेंजर पिक रहेगी जो कि आपको बल्लेबाजी सेक्शन में मिलेंगे, right hand batsman right arm fast bowling करते हैं मनप्रीत संधू, जो कि आपको मिल जाएंगे बैटिंग सेक्शन में। जो अगर खेलते हैं तो आपको एक से दो ओवर की गेंदबाजी दे सकते हैं या तो पूरे दो ओवर की गेंदबाजी दे सकते हैं। आपके लिए बहुत अच्छी पिक रहेगी गेम चेंजर पिक। देखिए इनके तरफ से जो है अच्छी पिक रहेगी मनप्रीत सिंह संधू, जो कि गेम चेंजर साबित हो सकते हैं आपके लिए। 2022 टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो इन्होंने अच्छी खासी विकेट विकेट भी लिए हैं, बॉलिंग चार चार ओवर की कर रहे थे टी ट्वेंटी में, इसलिए मैं कह रहा हूं कि आपको ई सी एस में हो सकता है कि आपको दो ओवर की गेंदबाजी दे सकते हैं, दो आपको ये बैटिंग सेक्शन में मिल जाएंगे। ये आपके लिए गेम चेंजर पिक हो सकती है। ओपनिंग गेंदबाजी भी दो मैचेस में किए हैं, बट ये अच्छी पिक रहेगी। यार ये जो है कुछ मैचेस में ओपन भी किए थे, बट यहाँ पे ओपन करने के चांस कम है। आपको फोर से फाइव डाउन बल्लेबाजी दे सकते हैं, कुछ रन बनाने की भी क्षमता है, बट अभी तक रन नहीं बनाए हैं। ओडीडी में आप देखेंगे तो यहाँ भी अच्छी खासी प्रदर्शन किए हैं। सात मैचेस में आप देखेंगे 89 रन बनाए, हाई स्कोर 28 करा, स्ट्राइक रेट 81 करा है। सात इनिंग्स में सैंतीस पॉइंट एक ओवर की गेंदबाजी की है, ग्यारह विकेट लिए हैं, इकोनॉमी फाइव पॉइंट वन नाइन करा है। तो यहाँ पे सात मैचेस में ग्यारह विकेट अच्छी बात है। और यहाँ पे आप देखेंगे टी ट्वेंटी में सारे मैचेस में विकेट चटका है, तो यह आपके लिए अच्छी पिक रहेगी। मनप्रीत संधू का आपको ध्यान रखना, अगर खेले तो आप जी एल एस एल दोनों में ट्राई कर सकते हैं। सुल्तान दीवान अली जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में शायद आपको मिल जाएंगे, विकेट कीपिंग ही करते दिखेंगे, आप इनको इग्नोर करके जाइएगा। कहीं पर भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं, आपके सामने रिकॉर्ड है, आप बिल्कुल दे सकते हैं। जबरान खान की बात कर ले तो एवरेज सही है, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। दो मैचेस में आप देखेंगे ओडीडी के बॉलिंग किए हैं, दो मैचेस में छः विकेट निकाले हैं, तो दो मैचेस में तो छः विकेट निकाले हैं, बट बाकी मैचेस में बॉलिंग नहीं किए हैं, इसलिए मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ। विकेट कीपिंग ये भी करते हैं, जिस मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है यानी कि ये विकेट कीपिंग किए हैं। एहसानुल्लाह बाबर जिनका सिलेक्शन हाई जा रहा है, बट मुझे कुछ खास नहीं लगे, आप इनको एस एल जी एल दोनों में रिस्क लेके छोड़ सकते हैं। ओडीडी में देखेंगे कि बॉलिंग किए थे, एक विकेट निकाले थे, स्टेट्स आपके सामने आप रीड कर सकते हैं। जोहेब हुसैन की बात कर ले, इनके भी सिलेक्शन ऑलराउंडर सेक्शन में काफ़ी ज़्यादा है, बट ये सिर्फ बल्लेबाजी करते दिखे हैं अभी तक ई सी एल में दो हज़ार बाईस में। Overall T twenty T ten matches की बात कर ले तो यहाँ भी सिर्फ बल्लेबाजी किए हैं, हाई स्कोर एट्टी करा है, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। टी ट्वेंटी में इन्होंने आठ ओवर की गेंदबाजी किए थे, तीन विकेट लिए थे पाँच मैचेस के, पाँच मैचेस में तीन मैचेस में ही इन्होंने बल्ले गेंदबाजी किए थे। ओडीडी में आप देखेंगे तो नौ मैचेस में इन्होंने एक सौ पैंतीस रन बनाए थे, हाई स्कोर फोर्टी टू करा है, पाँच इनिंग्स में इन्होंने उनतीस ओवर डाल के पाँच विकेट लिए। तो कुछ खास मुझे रिकॉर्ड नहीं रहे, ऑलराउंडर सेक्शन में गिवन है, बट कुछ खास नहीं लगा, आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं। एस एल जी एल दोनों में। तसाल कुलमनी की बात कर ले, right hand batsman, right arm medium, अठारह साल इनकी एज है। आप देखेंगे तो एवरेज सही रिकॉर्ड है ओडीडी के, और इन्होंने टी ट्वेंटी वगैरह कुछ खेले नहीं है, तो यही रिकॉर्ड है, बाकी कुछ आ, कुछ खास नहीं है, आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं। शहीद शाह की बात कर ले तो दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में आप देखेंगे एक मैचेस खेले जिनमें फाइव डाउन आए थे, छः रन छः गेंदों में। ओडीडी में संतावन सात ग्यारह बीस चार, तो इनके भी स्टेट्स एवरेज है। आठ मैचेस में एक सौ तेईस रन, आठ सौ फिफ्टी सेवन करा है। एक इनिंग्स में चार ओवर की गेंद, यानी कि आठ मैचेस के एक मैचेस में इन्होंने बॉलिंग किए थे, चार ओवर की गेंदबाजी, विकेटलेस गए थे, फाइव पॉइंट टू एट का, five point two two eight का इनका इकोनॉमी रहा था। और ये जो है ये डाउटफुल स्टेट्स है, आप इनको इग्नोर ही करेंगे तो बेटर रहेगा। ये इनके जो है स्टेट्स सही सा के कंफर्म स्टेट्स नहीं है, फिर भी मैं आपको दिखा दिया, आप उनको इग्नोर ही मान के चलिए। उमेर दीवान अली की बात कर ले तो ये इनको भी आप इग्नोर कर सकते हैं, एक ही मैच में एक ओवर की गेंदबाजी किए थे, बाकी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तीन इनिंग्स में छः ओवर की गेंदबाजी किए हैं, बट पाँच विकेट निकाले हैं। टी ट्वेंटी में तीन इनिंग्स में चार मैचेस के तीन इनिंग्स में छः ओवर निकाल बॉल किए हैं, बट पाँच विकेट लिए हैं। तो टी ट्वेंटी में हाल के मैच के स्टेट्स के वाइज आप लेना चाहे तो ले सकते हैं, बट मुझे कुछ खास नहीं लगे। ओडीडी में आप देख लेंगे तो ग्यारह मैचेस में एक सौ इकतीस रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर थर्टी एट का रहा है, not out.
और तीन इनिंग्स में बारह ओवर की गेंदबाजी की है, पाँच विकेट यहाँ भी निकाले हैं। तो अच्छी पिक है, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, ट्राई करना चाहे तो, बट ई सी एस के ई सी एल के कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। अली अब्बास की बात कर ले तो ई सी एस दो हज़ार इक्कीस में एक मैच खेले थे जिसमें आठ नंबर पे आके आठ रन ग्यारह गेंदों में। ई सी एस दो हज़ार बीस में तीन मैचेस खेले थे जहाँ पे कुछ तीनों मैच में मौका नहीं मिला। टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो एवरेज रिकॉर्ड है, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, बट उतने खास नहीं है। ओडीटी की बात कर ले तो चार मैचेस में इकसठ रन, हाई सौ फिफ्टी फोर्टी सेवन का रहा है, स्ट्राइक रेट फिफ्टी फोर का रहा है। तीन इनिंग्स में बाईस पॉइंट पाँच ओवर की गेंदबाजी की है, आठ विकेट लिए हैं, फोर पॉइंट टू फाइव का इनका जो है इकोनॉमी रहा है अली अब्बास का, तो एवरेज है, कुछ खास है नहीं। अमीन मल, मलिक जाई की बात कर ले तो ई सी एल दो हज़ार बाईस में खेले हैं, यहाँ पे भी इनका एवरेज सही रिकॉर्ड है, पार्ट टाइम बॉलिंग टाइप के करते हैं, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। टी ट्वेंटी में पाँच मैचेस में बारह ओवर की गेंदबाजी की है, सात विकेट लिए हैं, तो पाँच पाँच चौके बीस ओवर होने चाहिए, बट इनके ओवर कटे हैं, तीन तीन ओवर करके इनको मिले हैं, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। ओडीटी की बात कर ले तो सोलह मैचेस में तिरासी पॉइंट चार ओवर की गेंदबाजी की है, सत्रह विकेट लिए। तो ओडीटी का स्टेट ठीक ठाक से आप ट्राई करना चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। ई सी एल के एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, बड़े प्लेयर है, बट मौके कम मिल रहे हैं, इसलिए हो सकता है इनका स्टेट्स अच्छे नहीं है, सिलेक्शन भी आया है, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, मना मैं नहीं करूँगा। सोहेल कलीम की बात कर ले तो इनको आप बिल्कुल ट्राई करके जा सकते हैं। ई सी एल में आप देखेंगे तो दो ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, बड़े मंच के खिलाड़ी हैं, ओपनिंग गेंदबाजी करने आएंगे, पहला तीसरा ओवर डालेंगे और बिल्कुल अच्छी पिक रहेगी, बिल्कुल आप इनको ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छी पिक रहेगी। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी की बात कर ले तो तीन मैचेस में दो विकेट निकाले। ओ डी टी की बात कर ले तो बारह मैचेस में बीस विकेट निकाले हैं। और सबसे अच्छी बात ओ डी टी में इन्होंने ओपनिंग बल्लेबाजी भी किए हैं। सारे मैचेस में एक आधी मैच को छोड़ दे तो सारे मैचेस में बल्लेबाजी की है, तो ये इनका एक एडवांटेज बढ़ गया है सोहेल कलीम का कि ये आपको बल्लेबाजी भी करके दे सकते हैं, बट ओपन नहीं देंगे या आपको मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करके देंगे कि यहाँ पे बहुत अच्छे खिलाड़ी उपलब्ध है। अगर कोई नहीं खेलते हैं तो उस केस में सोहेल कलीम हो सकता है ओपन भी आ जाए, तो आप इनको सी बी सी भी ट्राई कर लेंगे जी एल में। जदरान फहद की बात कर ले तो ई सी एल दो हज़ार बाईस में आप देखेंगे तो ये भी अच्छे पिक रहेगी, ये भी दो दो ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, एक मैच को छोड़ दे तो दो मै, तीन मैचेस को छोड़ दे तो एक एक ओवर कटे, एक मैच में बल्लेबाजी करने का, गेंदबाजी करने का मौका नहीं मिला था, बट ये बड़े खिलाड़ी हैं, आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। टी ट्वेंटी की बात कर ले तो एक मैचेस में तीन रन और विकेट लेस गए हैं। ओ डी टी की बात कर ले तो चार मैचेस में आठ विकेट लिए हैं। सोहेल हुसैन जो कि ये भी इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, दो दो ओवर की गेंदबाजी ई सी एल में कर रहे थे, बड़े मंच के प्लेयर है, आप बिल्कुल इनको भी ट्राई करेंगे। और ओवरऑल टी टेन मैचेस की बात कर ले तो बारह मैचेस में चौदह विकेट लिए हैं, एक मेडन भी था इनमें। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल एक मैचेस खेले हैं जिनमें कि विकेटलेस गए हैं। और टी ट्वेंटी की बात कर ले डोमेस्टिक की तो पाँच मैचेस में पाँच विकेट लिए हैं। ओ डी की बात कर ले दो हज़ार बाईस की तो नौ मैचेस में ग्यारह विकेट लेके आ रहे हैं, तो ये बिल्कुल आपके लिए अच्छी पिक रहेगी। और ये भी ओ डी में सोहेल कलीम के साथ ये भी ओपन कर रहे थे, तो हो सकता है ये सब खिलाड़ी जिनके आपको ई सी एल में जो है प्रदर्शन नहीं दिख रहा था, बट यहाँ पर ये सारे खिलाड़ी ये आपको बल्लेबाजी से भी कुछ पॉइंट दे सकते हैं। तो सोहेल हुसैन आपके लिए अच्छी पिक रहेगी। वसीउल्ला वसीउल्ला आर्यन जो कि पहली बार ECS खेलेंगे, इनके भी स्टेट्स अच्छे हैं, अगर खेले तो आप ट्राई कर सकते हैं। तेरह मैचेस ODT के खेले हैं जिसमें सोलह विकेट निकाला है और फाइव पॉइंट टू की इकोनॉमी रही है। वालिद आसिफ की बात कर ले तो इनके भी स्टेट्स अच्छे हैं, तो इनके तरफ बहुत अच्छे प्लेयर हैं जो कि बॉलिंग से बल्लेबाजी से दोनों कर सकते हैं और आपके लिए अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। 2022 ODT में आप देखेंगे तो इन्होंने अच्छे पॉइंट्स दिए हैं गेंदबाजी से भी और बल्लेबाजी से भी लगभग दिए हैं बीस। बल्लेबाजी से तो उतने खास नहीं है बट गेंदबाजी से दिए हैं। आठ मैचेस में बारह विकेट निकाले तो ठीक ठाक सही है, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। सादात मसल की बात कर ले तो ये आपके लिए 2022 ODT में देखेंगे तो ये भी अच्छे खासे प्रदर्शन करके आ रहे हैं। तीन तीन विकेट दो मैचेस में निकाले बट एवरेज सही है, आप चाहे तो इग्नोर करके जा सकते हैं। कासिम मोहम्मद की इकबाल की बात कर ले तो लेफ्ट हैंड बल्लेबाज, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, दो मैचेस खेले ODT के, जिसमें कि दोनों मैचेस में विकेट लेस गए हैं, दोनों मैचेस में अच्छी खासी पिटाई भी इनकी हो गई। तो आप इग्नोर करना चाहे तो कर सकते हैं, but left arm orthodox bowler है, आप चाहे तो रिस्क लेके आप इनको ट्राई कर सकते हैं। डेन वाइट वाइट लेफ्ट हैंड बल्लेबाज, लेफ्ट आर्म फास्ट, स्टेट्स तो मिल रहे हैं बट मैं बहुत कन्फ्यूज है कि मैं बहुत कंफ्यूज हूँ कि ये वही खिलाड़ी है या नहीं है, इसलिए मैं आपको स्टेट्स प्रोवाइड नहीं कर रहा हूँ। अगर ये खेले तो अगर कुछ मुझे क्लू मिलता है, अगर ये कुछ लगता है कि नहीं ये वही खिलाड़ी है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूँगा। तो चलता हूँ, अब मैं आपको अपनी डेमो टीम दिखा देता हूँ। देखिए मैं अपनी डेमो टीम की बात कर लूँ तो मैंने यहाँ पे एफ सिनवारी को लिया है, बट इनके खेलने पे डाउट है। इस केस में मैं देखूँगा कि ये इन तीनों में से कौन वैसे प्लेयर है जो कि विकेट कीपिंग कर रहे हैं। वैसे तो जेट तसावा ठीक ठाक सही ऑप्शन है, बट मैं एफ सिनवारी बहुत अच्छे स्टेट्स है, ओपन भी कर रहे थे, थ्री फोर डाउन भी आ रहे थे और कुछ पार्ट टाइम अगर विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं तो पार्ट टाइम बॉलिंग दे सकते हैं, बट इनके स्टेट अच्छे अच्छे हैं इसलिए मैंने एफ सिनवारी को लिया है। बाकी ये गेम टाइम डिसीजन रहेगा। मैंने अभी फ़िलहाल के लिए जो है यहाँ पे एफ सिनवारी को लिया हूँ। बल्लेबाजी सेक्शन से बात कर ले तो देखिए एस अब्दुल कुछ खास स्टेट्स नहीं है बट लोग इनको ले रहे हैं, मैं इनको नहीं ले रहा हूँ। जे फार्मोली फिर भी ट्राइबल रहेंगे, आप इनको चाहे तो ले सकते हैं। ई बाबर के भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, लोग ले रहे हैं, लेने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से मेरे टीम में जो रहेंगे एफ महमूद और यहाँ से एस भट्ट, ये दो प्लेयर मेरे टीम में रहेंगे। बाकी मैं एम सुलेमान के बारे में सोच सकता हूँ क्योंकि वन डाउन आएंगे, ओपन भी आ सकते हैं, वन डाउन भी आ सकते हैं, ये तो गेम टाइम डिसीजन रहेगा। बट ये भी एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, बहुत अच्छे प्लेयर है। इनके जगह पे अगर मैं लेना चाहूँ तो एम संधू को ट्राई कर सकता हूँ, जो कि आपको दो ओवर की गेंदबाजी दे सकते हैं अगर खेलेंगे तो, बट खेलने के थोड़े कम चांस है। और बाकी यहाँ से जो है एक पिक नदीम खान की रहेगी, जो कि बहुत अच्छी पिक रह सकती है। तो यहाँ से नदीम खान, सुलेमान के जगह नदीम खान और एम संधू, ये दोनों में से मैं किसी को ले सकता हूँ। बट अभी फ़िलहाल के लिए मैं सुलेमान के साथ जा रहा हूँ, डे वाइट के स्टेट्स नहीं हैं। बाकी यहाँ पे मैं और कोई ऐसे कुछ खास नहीं देख रहा हूँ। और जबरा खिल अगर खेलते हैं तो ये ओपन कर सकते हैं, ये भी अच्छी पिक रहेगी, एक आधी ओवर पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं। बट मैंने यहाँ पे फ़िलहाल के लिए एफ महमूद, मोहम्मद सुलेमान और सेर्री भट्ट के साथ गया हूँ। सेर्री भट्ट को आप CVC भी ट्राई कर सकते हैं सुलेमान को भी आप पहले बल्लेबाजी आए तो कर सकते हैं और एफ मोहम्मद को तो आप कर ही सकते हैं, ये आपको कुछ बॉलिंग भी दे सकते हैं। बट ECS में अभी तक उतने खास कुछ गेंदबाजी नहीं किए हैं, बट ये आपको ECL में बहुत अच्छे खासे गेंदबाजी करते दिखे थे। बट ये ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, आपको कभी भी कुछ भी करके दे सकते हैं, अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। बल्लेबाज तो एक नंबर है। राजा वकास वाली जो कि आपको टीम के कप्तान होने चाहिए। आई जहर के भी स्टेट्स अच्छे हैं, एक हो गया को आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ से एक्सपीरियंस के साथ गया हूँ, बुरहान नियाज के साथ। बाकी यहाँ से आप जिसको चाहें आप ट्राई कर सकते हैं। स्टेट्स आपको मैंने पीछे दिखाया उतने तो अब मुझे भी स्टेट्स मैंने जो बताया उतने मुझे भी याद नहीं थे, बट मैंने यहाँ पे जो बुरहान नियाज एक जो अच्छी पिक रहेगी एक्सपीरियंस के तौर पे, और आई जहर के स्टेट्स भी बहुत अच्छे हैं। थ्री से फोर डाउन बल्लेबाजी करने आ जाएंगे और दो ओवर की गेंदबाजी देंगे। राजा वकास अली ओपन आएंगे और दो ओवर की गेंदबाजी देंगे। एस जकील जो कि इनके मेन बॉलर रहेंगे, तो इसलिए मैंने एस जकील को प्रेफर किया है। यहाँ से मैंने सोहेल हुसैन को उठाया हूँ जो कि ओडीडी में ओपन भी आ रहे थे। यहाँ से जेड फहद को एक परसेंट को, इनके बारे में मैं बाद में गेम टाइम डिसीजन रहा था, बट फिलहाल मैं जेड फहद के साथ जा रहा हूँ क्योंकि ये ECL खेल चुके हैं, बहुत अच्छी पिक रही। एस कलीम तो मेरे टीम में रहेंगे ही। जेड फहद के बारे में मैं सोच सकता हूँ इनके जगह पे। यहाँ पे आप किसी को जे जेड फहद के जगह अगर पहले बल्लेबाजी आती है ANT की तो आप एस राजा को बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छी पिक रहेगी। बाकी यहाँ से डब्लू आसिफ को भी आप ट्राई कर सकते हैं। एस सही साके मेरे पास डाउटफुल स्टेट्स थे, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, बट मैं यहाँ एस राजा को ज़्यादा आपको ट्राई करने के लिए कहूँगा। एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, बहुत अच्छी पिक रहेगी, आप जीएल में ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहे तो देखिए ये मालिक जाएगी भी ठीक ठाक सही है, बट मैं अभी फ़िलहाल के लिए नहीं ले रहा हूँ। बाकी स्टेट्स आपके सामने हैं। तैयब अली देखिए टी ट्वेंटी में बॉलिंग नहीं किए हैं, बट ओडीडी में अच्छी खासी बॉलिंग भी की है, रन भी बनाए हैं, तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। बट मैं फ़िलहाल के लिए जो टीम स्ट्रॉन्ग लग रही है मैं उनके साथ जाना पसंद करूंगा। मैं यहाँ से जेड फहद को लिया हूँ। यहाँ से आप देख लेंगे कि हमारे टीम में जो है कुछ हमारी जो डेमो टीम बनी है कुछ इस तरीके से बनी है। देखिए मेरी जो एसएल में जो मैं अभी फ़िलहाल के लिए जो अभी मैं सोच रखा हूँ कि मैं सीवीसी किसे करूँगा, तो मेरी जो सीवीसी जाएगी राजा वकास अली को जाएगी, अब वीसी एफ मोहम्मद को रहेगी। अब जीएल की बात कर ले तो जीएल में देखिए सी सी वी सी के ऑप्शन जो रहेंगे मैं आपको टिक मार के बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर राजा वकास अली को आप सीवीसी कर सकते हैं, फैसल महमूद को कर सकते हैं, सरी बट अगर पहले बल्लेबाजी आए तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं, बहुत ही हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं। मोहम्मद सुलेमान के भी पहले गेंद बल्लेबाजी आती है तो कुछ टीमें ट्राई करेंगे, ज़्यादा टीम में नहीं, बट इन लोगों को आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। आई जहीर को भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से बॉल बॉलिंग सेक्शन से बात कर ले तो बॉलिंग सेक्शन से आप देखिए इन तीनों को भी आप जेड फहद को तो जेड फहद को आप छोड़ दीजिए, तो बॉलिंग सेक्शन से पहले बल्लेबाजी आए तो एस हुसैन और एस कलीम को कर सकते हैं, बाकी एस जखील भी ट्राइबल रहेंगे। तो कुछ इस तरीके से टीम है। तो उम्मीद करता हूं कि मैं आपको अच्छी तरीके से समझा पाया हूं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, सब अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छी तरीके से समझा पाया हूँ।